आज दोस्तों आपको एक कहानी सुनाता हूँ, एक बहुत पुरानी कहानी सुनाता हूँ। एक कौवा पेड़ पे बैठा था, उधर से आते हैं साधु। अचानक साधु के चेहरे पे बूंद टपकती है, एक बूंद टपकती है। साधु तुरंत ऊपर देखते हैं पेड़ की तरफ, देखते हैं कि कौवा रो रहा। कौवा से साधु पूछते हैं, भाई क्यों रो रहा है? कौवा कहता है, रोऊं तो मैं क्या करूं, ये कोई जीवन दिया मुझे? काला रंग ना कोई पसंद करता है, जहां जाऊं वहां भगाया जाता हूं, दो वक्त की रोटी कोई चैन से नहीं देता है, ये कोई जीवन मिला है, क्या करूं इस जीवन का? तो साधु बोले, अगर दूसरा जन्म मिले तो तू क्या बनना चाहेगा? तो साधु महाराज, मैं हंस बनना चाहूंगा। हंस? या तुझको हंस बनाऊंगा, आज ही बनाऊंगा, जा जाके मिला। हंस से एक बार मिला, मेरी एक शर्त है, आप तू हंस से जाके मिला। अब वो दौड़ता दौड़ता जाता है, एक पानी में उसको हंस दिखता है। तो उसको देखते ही कहता है, वाह क्या रंग है, वाह क्या इसकी चोंच है, और कितना अच्छा लग रहा है ये पानी में तैर रहा है, ये पानी में ये पैडल मारता हूं कितना लग ही नहीं रहा है कि तैर रहा। लोग इसकी फोटो खींचते होंगे, कितनी सुंदर तस्वीर इसकी आती होगी। उसके पास जाके बोलता है, हंस महाराज, बोले क्या कि क्या तेरी जिंदगी है, क्या तू खुश रहता होगा? हंस बोला, किसने बोला तुझको, क्या बात, तुमको तकलीफ है? तकलीफ तकलीफ है, मैं पानी में तैरता रहता हूं, कोई पूछने नहीं आता है, कोई मेरी फोटो खींचता है, मैं फोटो में नहीं आता हूं, क्या जिंदगी है, ये कोई जिंदगी है? तो वापस कौवा साधु पास चला जाता है। तो साधु से बोलता है कि नहीं, हंस नहीं बनना है, तो फिर क्या बनाऊं तुझको? तो मुझे बनना है पैरट, तोता बनना है, जा तुझको मैं तोता बनाऊंगा। अब तोता बनाऊंगा, लेकिन शर्त एक ही है, पहले जाके तोते से मिला। अब वो जंगल गया, उन्हें जंगल के चार चक्कर लगाए, पांचवें चक्कर में उसे तोता मिला बड़ा मुश्किल से। तोते को देखते कहा, वाह वाह वाह, क्या तेरा रंग है, क्या तेरी खूबसूरती, क्या तेरी चोंच है, लोग तुझे मिट्ठू मिट्ठू करके पुकारते हैं, लोग तुझे पालते हैं, तुझे क्या से क्या नहीं खिलाते हैं, तुझे बादाम काजू तक खिलाते हैं।
और कितना तू खुश रहता हो, तू कितना सुंदर है, तुझे कुदरत ने कितना सुंदर रंग दिया है और कितना मस्त रहता हो तू। तोता बोला, किसने बोला तेरे को? नहीं। कौवा चौंक गया, कौवा चौंक गया, बोला तुझको भी दिक्कत है? क्यों दिक्कत ही दिक्कत है? अरे अभी तू चार चक्कर लगा गया, तुझको मैं दिखा, हरे पेड़ों में ढक जाता हूं, हरे पेड़ों में दिखता ही नहीं जो कि रंग बनाया मेरा। लोग मुझे पालते हैं, मेरी आजादी को पिंजरे में बंद कर देते हैं, उड़ने का वक्त ही नहीं मिलता है, क्या जिंदगी मिली है मैं। कौवा चुपचाप वहां से भागा, साधु पास आया। साधु से बोला, वो तोता नहीं बनना है तो क्या बनेगा, क्या बनना पसंद करेगा बता। बोला मोर बनना पसंद करूंगा, राष्ट्रीय पक्षी, उसको तो मजे मजे हैं, उसको पूरी दुनिया जानती है, तो बस एक ही शर्त है, तू उससे जाके मिला। अब कौवा जाता है मोर के पास। मोर के पास जाते जब वो उससे पूछता है, वाह क्या तेरी खूबसूरती है, लोग तेरी, तेरे नाचने का इंतजार करते हैं, जब तू नाचे तो घटा बरसती है, लोग तेरी तस्वीरें खींचते हैं और देश दुनिया में बेचते हैं, तेरी कितनी प्रशंसा होती है, तू एक राष्ट्रीय पक्षी है, देश दुनिया के लोग तुझे इतिहास में जानते हैं, तेरा नाम इतिहास में लिखा हुआ है, कितना खुश रहता है, क्या तेरी जिंदगी है, वाह वाह वाह। कौन तुझको बोला रे? तो बोला तुझको भी कोई दिक्कत है, एक राष्ट्रीय पक्षी है, दिक्कत ही दिक्कत है। अभी थोड़ी देर खड़ा रहा, अब देख कोई आवाज आ रही है, आवाज आती है धम धम धम, सुनना है तू? हाँ सुनना। ये वो हैं शिकारी लोग, ये मेरा शिकार करते हैं, मुझको, मुझको शिकार करने के बाद ये हमारे शरीर से एक एक पंख नोचते हैं और जाके बाजार में बेचते हैं, लोग अपने घरों में लगाते हैं, लोग उसकी तस्वीर बनाते हैं, तस्वीर में सजाते हैं। क्या जिंदगी है मेरी, मेरा अगले, अगले घंटे का पता नहीं है और तू कह रहा मैं मस्त हूं, मैं खुश हूं। कहां का खुश हूं? मुझे अपने एक घंटे का पता नहीं है और तुझे क्या दिक्कत है, तुझे क्या दिक्कत है? तू कौवा काला है, कोई तुझे पसंद करता है कि नहीं? तुझे कोई जान का खतरा है? बोला नहीं। तूने चिकन बिरयानी सुनी? बोला हाँ। मटन बिरयानी सुनी? बोले हाँ। कौवा बिरयानी तूने सुनी? बोला नहीं। तुझे क्या खतरा है? तुझको कोई पालता है, जे वो जंगले में बंद करता है या पिंजड़े में बंद करता है कि नहीं? फिर तू तो आजादी है, तुझको क्या दिक्कत है?
तुझको क्या दिक्कत है? तो तो खुशी खुश है। तो उससे किसी को मतलब ही नहीं है। आज़ादी से घूमे, कहीं घूमे, कुछ भी करे। इस कहानी से आप लोगों को समझ में आया कुछ? बहुत गहरी बात कह गया हूँ इस कहानी में। दोस्तों, अपनी तुलना कभी भी किसी से नहीं कीजिए। आपके जैसा इस दुनिया में कोई नहीं है। आपके जैसा इस दुनिया में कोई नहीं है। You are unique आपके जैसा इस दुनिया में कोई नहीं है। किसी से अपनी तुलना ना कीजिए। आप जो हैं, वो बहुत अच्छे हैं। बस जीवन बिताइए, अपनी तुलना किसी से नहीं कीजिए। धन्यवाद दोस्तों।